Hello friends, welcome to EveryExam Trick. दोस्तों, जैसे कि आप लोग जान रहे हैं कि 31 अगस्त को नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन का एग्जाम होने वाला है और उससे संबंधित वीडियोस में लगातार अपने चैनल पे अपलोड कर रहा हूं। तो दोस्तों, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम जो स्टैटिक gk का था वह पार्ट तीन देखेंगे। दोस्तों, हमने पार्ट एक और पार्ट टू देख लिया है। क्वेश्चंस लगभग बारह, एक एक वीडियो में बारह क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस किया गया था, एक वीडियो में पंद्रह क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया गया था। तो दोस्तों, इस उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम previous year में पूछे गए बारह ऐसे जो है स्टैटिक gk के क्वेश्चंस जो है डिस्कस करेंगे, जो कि साइंस से भी क्वेश्चंस हैं और जो है स्टैटिक gk से भी क्वेश्चन है। तो दोस्तों, ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हर एक एग्जाम में कभी ना कभी पूछे गए क्वेश्चन हैं और नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन में भी, में भी पूछे गए क्वेश्चन है। तो previous year के क्वेश्चन है, वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन बचने की उम्मीद ज़रूर है और आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाने की उम्मीद है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आपकी लास्ट समय में प्रैक्टिस हो सकती है। जितने भी क्वेश्चन आपको दिखाए जाएँ सबकी प्रैक्टिस कर लीजिए, उसके बाद अपने जो है तैयारी का अनुमान लगा लीजिए। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आप नए हो हमारे चैनल पे तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए। एक सेकंड का समय लगेगा सब्सक्राइब करने में। सब्सक्राइब करने के बाद आप हमसे जुड़ जाएंगे। उसके बाद लगातार मैं जो भी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, उसका सभी जानकारी आपको मिल जाएगी। दोस्तों, मैं लग-, मैं जितने भी दिन बचा है शेष दिन आपके नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन संबंधित बहुत सारे वीडियो अपलोड करने वाला हूं। तो दोस्तों, आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और जानते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, केल्विन माप से मानव शरीर का सामान्य ताप है। तो दोस्तों 310 केल्विन। तो दोस्तों जो केल्विन माप में होता है वह 310 केल्विन होता है। और दोस्तों जो डिग्री सेंटीग्रेड में होता है सैंतीस दशमलव कुछ डिग्री सेंटीग्रेड होता है दोस्तों। तो ये केल्विन में पूछा है तो केल्विन में आपका 310 केल्विन हो जाएगा। और दोस्तों दूसरा क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है वह है, सोनार का प्रयोग अधिकतर किसके द्वारा किया जाता है। तो सोनार का प्रयोग अधिकतर किसके द्वारा किया जाता है? इसमें नौ संचालकों द्वारा, मतलब नाविकों के द्वारा जो है सोनार का अधिकतर प्रयोग किया जाता है। दोस्तों हम जानते हैं कि गहराई में, समुद्र की गहराई में छुपे हुए वस्तुओं को ढूंढने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये है नौ संचालकों द्वारा। और तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, इंद्रधनुष का निर्माण किसके कारण होता है? तो इंद्रधनुष का निर्माण प्रकाश के परावर्तन के कारण होता है कि अपवर्तन के कारण? तो दोस्तों इंद्रधनुष का निर्माण जो होता है वह प्रकाश के अपवर्तन तथा परावर्तन दोनों के कारण होता है। ठीक है दोस्तों, तो इंद्रधनुष का निर्माण प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन के कारण दोनों के कारण होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, रेडियो धर्मिता किसके द्वारा नापी जाती है? तो दोस्तों रेडियो धार्मिता को नापने के लिए हम गीगर मूलर काउंटर का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों गीगर मूलर काउंटर एक प्रकार की यंत्र है जिसके द्वारा जो है रेडियो धर्मिता को मापा जाता है। तो ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा दोस्तों संविधान से है। नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षा के पद के बारे में जानकारी संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? तो दोस्तों चूँकि आप जानते हैं कि अभी हाल ही में कैग का पद जो है चर्चा में रहा है, चर्चा का विषय रहा है, तो दोस्तों यहाँ से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे पूछे जाने की उम्मीद रहेगी एग्जाम में। तो दोस्तों आपको यह बताना है कि नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षा के पद की जानकारी संविधान के किस अनुच्छेद में है। तो दोस्तों अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस से लेकर अनुच्छेद एक सौ इक्यावन तक कैग का कैग के जो है पद के बारे में जानकारी प्रदान की गई है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत सरकार का सर्वप्रथम विधि मतलब लीगल अधिकारी कौन होता है? मतलब यह दोस्तों जो भारत सरकार का जो वकील होता है, साधारण भाषा में समझिए कि भारत सरकार का जो सरकारी वकील होता है, स्वयं का भारत सरकार का जो प्रधानमंत्री का वकील होता है वह कौन है? तो दोस्तों वह भारत का अटार्नी जनरल होता है। ठीक है दोस्तों, तो भारत का जो महान्यायवादी होता है वही भारत सरकार का वकील होता है। और दोस्तों इसका जो चर्चा किया गया है वह अनुच्छेद नंबर सेवेंटी सिक्स छिहत्तर में किया गया। ठीक है दोस्तों, तो भारत के अटार्नी जनरल की चर्चा जो है अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, थाल घाट दर्रा किन दो शहरों को जोड़ने का कार्य करता है? ठीक है दोस्तों, तो थाल घाट दर्रा, दर्रे से क्वेश्चन मैंने अपने वीडियोस में बनाया हुआ है दोस्तों, और मैंने जितने भी वीडियोज अभी तक अपलोड किए हैं उसमें एक न एक क्वेश्चन दर्रे से इंपॉर्टेंट जरूर रहा है। तो दोस्तों इसमें भी हम पूछे हैं तो ये, ये दोस्तों दक्षिण भारत का दर्रा है थाल घाट दर्रा। थाल घाट दर्रा किन दो शहरों को जोड़ने का कार्य करता है आपको ये बताना है। तो दोस्तों सही आंसर है नासिक और मुंबई। तो नासिक और मुंबई को जोड़ने का कार्य थाल घाट दर्रा करता है। ठीक है दोस्तों, और अगला क्वेश्चन है दोस्तों आठवां नंबर का क्वेश्चन, चीनूक क्या है? तो चीनूक क्या है इसके बारे में आपको बताना है कि चीनूक क्या है। तो दोस्तों चीनूक जो है यह USA, United State of America और कनाडा के मध्य जो राकी पर्वत स्थित है उसके पूर्वी ढाल की ओर चलने वाला शुष्क पवन है। ठीक है दोस्तों, तो उसके पूर्वी ढाल की ओर चलने वाला शुष्क पवन है चीनूक। ठीक, चीनूक क्या है? यह यूएसए और कनाडा के राकी पर्वत के पूर्वी ढाल की ओर चलने वाला शुष्क पवन है। और दोस्तों दसवां नौवां क्वेश्चन हमारा, आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक कौन है? तो आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक कौन है? आप जो है इसका सही आंसर है रास बिहारी बोस। तो ठीक है दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक जो हैं वह रास बिहारी बोस हैं, लेकिन उसके बाद इनका संचालन जो है सुभाष चंद्र बोस के हाथों में चला गया था। तो दोस्तों कंफ्यूज मत होइएगा, आज़ाद हिंद फौज के जो संस्थापक हैं वह जो है रास बिहारी बोस हैं। और दोस्तों जो हमारा दसवां क्वेश्चन है वह है रोलेट एक्ट कब आया था? तो रोलेट एक्ट कब आया था या रोलेट एक्ट कब पारित हुआ था? तो दोस्तों इसका सही आंसर उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में रोलेट एक्ट पारित हुआ था दोस्तों।
ग्यारहवां क्वेश्चन है हमारा इस वीडियो का कि बाबर ने बाबरनामा की रचना की, इसका फारसी में अनुवाद किसने किया? ठीक है दोस्तों, तो बाबर ने बाबरनामे की रचना की थी, लेकिन इसको फारसी में किसने जो है ट्रांसलेट किया था? तो इसका सही आंसर है अब्दुल रहीम खान खाना। तो दोस्तों अब्दुल रहीम खान खाना जो जो है अकबर का दरबारी हुआ करता था, अकबर के नवरत्न हुआ करते थे, तो उसमें से एक था। और अब्दुल रहीम खान खाना जो है बाबर के ए, ए, जो है बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और बारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, पीनोट किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों पीनोट जो शब्द है वह किस खेल से संबंधित? दोस्तों खेल से संबंधित शब्दावलियों के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है और दोस्तों मैंने बहुत ही आसानी से उसमें बताया है ट्रिक के माध्यम से आप कैसे खेल से संबंधित शब्दावलियाँ एकदम कहानी के तौर पे तुरंत याद सकते हैं। दोस्तों यदि आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, आपको स्टैटिक्स gk वाले पोर्शन में मिल जाएगा वो वीडियो। तो दोस्तों मैं उसका लिंक वीडियो के लास्ट में भी दे दिया हूँ और दोस्तों उसको ज़रूर देख लीजिए। उसमें बस आप यदि वीडियो देख ही भर लेते हैं एक बार तो आपको सभी खेल से संबंधित शब्दावलियाँ आपके दिमाग में बैठ जाएंगी, इस तरीके से उसमें बताया गया। ठीक है दोस्तों, तो ये दोस्तों इसका सही आंसर है बास्केटबॉल। पीनोट जो शब्द है वह बास्केटबॉल से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, ये थे इस वीडियो के बारह क्वेश्चन, टॉप बारह क्वेश्चन जो स्टैटिक gk और साइंस से रिलेटेड थे। तो दोस्तों इनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछने की उम्मीद बनेगी, क्योंकि दोस्तों previous year में पूछे गए क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसको शेयर जरूर करिएगा। और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।